पब्लिक टीवी आपकी आवाद दीदगायू की काम लखी इस अवसर पर महापौर विरोद अगरवाल ने कहा कि उत्तभुदेश और पुर्यदेश की जनता ने जो प्यार दिया है उसका हम स्वागत करते हैं और भारतो जनता पार्टी तीसरी बार अपुशनकार बनाने जा रही है नरेंद्र मोधी तीसरी बार पुदान मंत्री बनेंगे साती उन्होंने कहा कि सीटे कम आने की वजह पर भी जानने की समिक्षा की जा रही है आज फारत के पुदान मंत्री मानेनी है नरेंद्र मोधी जी एक बार फिर मोधी सरकार और तीसरी बार एंडिये के गड़वन्दन की सरकार बनने जा रही है उसके उपलक्ष में जो कल परिणाम आये हैं उसके आज से लिबरेशन किया और आने वाले पाथ साल ने विक्सित भारत के लिए नए भारत के निर्माण में विष्व को एक नई उचाईयो में विष्व में भारत को नई उचाईयो तक पहुचाने के लिए जो ये कल माननिये प्रदान मंतिरी जी ने अपना संकल्प दोराया है उसके लिए आज हम समने पार्षदों ने कैप आफिस पे यहां अज सेलिबरेशन किया इसके साथ ही आज उत्तर प्रदेश के ये सच्वी मुक्ह मंतिरी माननिये आदर्णिये योगी आदेतेनाजी का जन्दिवस है और ये हमारे लिए परमसभाग्य का विष्व है के हमें उत्तर प्रदेश में एक ऐसा मुक्ह मंतिरी मिले जिनोंने उत्तर प्रदेश को नजी दिशा और दर्षा दिये कानुन विवस्सा को समाला है और आज विकास के लिए जो आगे उत्तर प्रदेश पढ़ रहा है उत्तम प्रदेश के नام से अब जाना जाने लगा इसके लिए आज उनको बढ़ाई बहुत-बहुत शुपकामना है और सब लोगों ने उनके दीरगायू होने की कामना की के महराजी का शिर्वात सदेव हम सबको पे बना अब यह कुछ भी कारण है इसकी समिक्षा होगी और मेरे साथ से तो तुकि करमी ख़ाई भी बहुत थी छैचे पाँवें चैचे साथ में राउन में और मुरादाबाद में तो पोलिंग परसेंटेज ठीच थी बहुत पे पोलिंग परसेंटेज खांटी लोग अधिक्तम मतदाता अपने मत का प्रियोग करने निकल ही नहीं पाई और जो भाज़ापा का क करने में कहीं न कहीं कभी छोड़िये हैं और क्या वजह थी गर्मी में वजह थी पब्लिक टीवी आपकी आवाज